जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ Fino Payment Bank में जो cash deposit third party option है उसके थ्रू कैसे आप Cash deposit कर सकते हैं। यानी अगर किसी का Fino Payment Bank में खाता है और उनके रिलेटिव, उनके पेरेंट्स, उनके रिश्तेदार कोई आते हैं उनके खाते में डिपॉजिट कराने के लिए, तो किस तरह से आप डिपॉजिट कर सकते हैं उसके खाते में बिना किसी चार्जेस के। तो आइए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, नए व्यूअर हैं, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। तो आप जिस तरह की और भी अदर्स बैंकों में आप फॉर्म को फिल करते हैं Cash deposit वाला स्लिप, और आप फिर काउंटर पर जाकर डिपॉजिट करते हैं, तो सेम प्रोसेस आप, आप Fino Payment Bank में कर सकते हैं, क्योंकि फिनो एक कमर्शियल बैंक शेड्यूल बैंक में कन्वर्ट हो चुका है आरबीआई की अनुमति और उनके लाइसेंस मिलने के बाद।
Fino Payment Bank cash deposit third party option. तो सबसे पहले आपको अपने फिनो पोर्टल, वेब पोर्टल पे या फिर मित्रा ऐप में लॉगिन होना है। लॉगिन होने के बाद सर्च वाले आइकन पे आपको उनके कस्टमर के खाता नंबर या मोबाइल नंबर डाल करके सर्च करना है। सर्च करने के बाद कुछ लोडिंग लेगा, तो आपको जस्ट वेट करना है। इसमें क्या है कि दोस्तों, अगर Fino Bank में किसी का खाता है तो उनके रिलेटिव पेरेंट्स आकर के उनके खाते में डिपॉजिट कर सकते हैं, जिस तरह अदर कमर्शियल बैंक में होता है। तो आपको फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको ओनली वॉकिंग में जा कर के उनके खाता का प्रकार चॉइस करना है, जिसमें शुभ सेविंग अकाउंट है या फिर प्रथम सेविंग अकाउंट है, भविष्य सेविंग अकाउंट है, जो भी है आपको चॉइस कर लेना है। चॉइस करने के बाद आपको कुछ इस तरह का सर्विस देखने को मिलेंगे, जिसमें Cash deposit पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको 3rd Party Cash Deposit वाले ऑप्शन पे जो बॉक्स दिख रहा है उस पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद अब यहाँ पे जो भी खाता में पैसा को डालने के लिए आए हैं, यानी डिपॉजिटर का मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। डिपॉजिटर का मोबाइल नंबर सक्सेसफुली डालने के बाद उसके बाद फिर अब आपको यहाँ पे अमाउंट को इंटर करना है। अमाउंट जितना भी वो डिपॉजिट करवाने के लिए आया है वो अमाउंट यहाँ पे इंटर कर देना। एग्जांपल में मैंने एक सौ बीस रुपये वन ट्वेंटी डाला हूँ। उसके बाद चार्जेस वाले बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो ज़ीरो चार्जेस देखने को मिलेंगे आपको। और रिमार्क में फिर आप यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं। एग्जांपल में मैं Cash deposit दे रहा हूँ। और फिर आपको इनके सारे नियम और शर्तें को वाले बॉक्स पे, जो चेक बॉक्स पे एक्सेप्ट कर लेना है और फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपको ओटीपी ऑथेंटिकेशन के लिए पूछा जाएगा, जिसमें एक आपको प्रीव्यू बटन दिख रहा है।
तो इस प्रीव्यू बटन पे आपको क्लिक नहीं करना, जस्ट ओटीपी वाले जो चाबी दिख रहा है की छापा हुआ है वहीं पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही फिर आपको ओटीपी का इंटर ए ओटीपी का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे आपको जो ओटीपी आया, देखिएगा दोस्तों मेरा ओटीपी आ चुका है। तो आपको जो ओटीपी आया डिपॉजिटर का मोबाइल नंबर में, वह ओटीपी को यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर ओटीपी को इंटर करने के बाद अब आपको नेक्स्ट वाले बटन जो दिख रहे हैं उस पर क्लिक करना है। अब ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा, उसके बाद आपका ट्रांजैक्शन भी हो जाएगा सक्सेसफुली। आपको देखने को मिल रहा होगा अमाउंट क्रेडिट सक्सेसफुली, यहाँ पे आपको रिसीव भी देखने को मिल जाएगा। साथ ही अब आप यहाँ पे कस्टमर को इस ट्रांजैक्शन की प्रिंट भी दे सकते हैं, लेकिन अभी हम नहीं देंगे, जस्ट फिनिश वाले बटन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि कस्टमर जो है वह Cash deposit फॉर्म को स्लिप जो होता है उसे फिल किया था हमारे बैंकिंग पॉइंट पे।